हेलो गाइस, आइए देखें आज के The Hindu की मुख्य सुर्खियाँ। फ्रंट पेज पे खबर है, no bank guarantees meant a more expensive new Rafale deal. सात सदस्य वाली इंडियन नेगोशिएटिंग टीम, भारतीय वार्ता टीम ने अपनी फाइनल रिपोर्ट डिफेंस मिनिस्ट्री को 21 जुलाई 2016 को सबमिट की है। इसमें यह अनुमान लगाया गया है कि फ्रेंच गवर्नमेंट की बैकिंग के साथ फ्रेंच कमर्शियल सप्लायर्स ने जो बैंक गारंटीज देने से मना कर दिया है, उसकी कॉस्ट, उसकी लागत लगभग 574 मिलियन यूरोज है। अब इसकी वजह से 36 fly away Rafale fighter jets के एयरक्राफ्ट और वेपन पैकेजेस की डील, जो कि नेशनल डेमोक्रेटिक अलायंस की सरकार द्वारा फ्रांस की सरकार से सात पॉइंट सतासी बिलियन यूरो में तय किया गया था 23 सितंबर 2016 में। अब ये डील हमें 246.11 मिलियन यूरो से महँगी पड़ेगी, यानी अब इसकी लागत 246.11 मिलियन यूरो ज्यादा होगी। आइए देखिए इस डील की अलाइन कॉस्ट और फाइनल प्राइस। अलाइन कॉस्ट यानी कि संरेखित लागत, विदाउट बैंक गारंटी कॉस्ट, बिना बैंक गारंटी लागत के ये अलाइन कॉस्ट है। एयरक्राफ्ट पैकेज के लिए ये थी सात हजार तीन सौ इकतालीस पॉइंट अट्ठावन और जो फ्रेंच गवर्नमेंट से, फ्रेंच साइड से फाइनल प्राइस ऑफर की गई है वो भी बिना बैंक गारंटी कॉस्ट के, वो है सात हजार एक सौ उनहत्तर मिलियन यूरो। वेपन्स पैकेज की लागत सात सौ अठारह पॉइंट उनतीस मिलियन यूरो और जो फाइनल प्राइस ऑफर की गई है फ्रेंच द्वारा वो है सात सौ दस पॉइंट पैंतालीस मिलियन यूरो। अगर हम टोटल देखें तो अलाइन कॉस्ट वो भी विदाउट बैंक गारंटी कॉस्ट के है सात हजार चार सौ पिचासी पॉइंट सतासी मिलियन यूरो, जबकि फ्रेंच साइड ने ऑफर किया है सिर्फ सात हजार आठ सौ उनासी पॉइंट पैंतालीस मिलियन यूरो। तो जो बैंक गारंटीज का फाइनेंशियल इंपैक्ट आ रहा है वो इतने का है, पांच सौ चौहत्तर मिलियन यूरो। तो आठ हजार उनसाठ पॉइंट सतासी में से ये पांच सौ चौहत्तर अगर हम निकाल दे तो अलाइन कॉस्ट सिर्फ इतना आता है, जबकि इस अमाउंट की जगह पे फ्रेंच ने हमें फाइनल ये अमाउंट ऑफर किया है कि वो हमें इतना अमाउंट ही, मतलब इतने अमाउंट में रफेल दे सकते हैं। Next is tariff hike to hit exports to US. United States के राष्ट्रपति डोनाल्ड ट्रंप ने ये घोषणा की है कि वे भारत के साथ चल रहे generalised system of preferences GSP programme के अंतर्गत प्रेफरेंशियल ट्रेड टर्म्स खत्म करना चाहते हैं। उनका ये इरादा हाउस ऑफ रिप्रेजेंटेटिव्स के स्पीकर और सेनेट के प्रेसिडेंट को एक खत के द्वारा भेजा गया।
इस जीएसपी प्रोग्राम के अंतर्गत 121 डेवलपिंग राष्ट्रों में उनकी कुछ सामग्रियों पर जीरो टैरिफ लगाया जाता है ताकि उनके व्यापार और आर्थिक विकास को बढ़ावा दिया जा सके। यूएस में भारत के एक्सपोर्ट्स तकरीबन 5.6 बिलियन डॉलर होते हैं इस जीएसपी प्रोग्राम के अंतर्गत, जो कि भारत को इस जीएसपी प्रोग्राम का सबसे बड़ा लाभार्थी बनाता है। जीएसपी से भारत में जिन क्षेत्रों को बेनिफिट मिलता है, लाभ मिलता है, वो है chemicals, gems and jewellery, engineering और टेक्सटाइल्स। जो टॉप पाँच देश इस जीएसपी प्रोग्राम से सबसे ज्यादा लाभ उठा रहे हैं वो है इंडिया, फिर थाईलैंड, उसके बाद ब्राजील, इंडोनेशिया और Turkey. Next is 15 of the 20 most polluted cities in the world are in India. दुनिया की 20 सबसे ज्यादा प्रदूषित शहरों में से 15 शहर भारत में है। हरियाणा के गुरुग्राम ने इसमें लिस्ट टॉप की है, यानी कि सबसे प्रदूषित शहर है गुरुग्राम। इसकी average annual particulate matter PM 2.5 quality है 135 माइक्रोग्राम्स पर क्यूबिक मीटर 2018 के लिए। आइए देखें कौन से है वो 20 सबसे ज्यादा प्रदूषित शहर दुनिया के। पहले नंबर पे है गुरुग्राम 135.8 के साथ, फिर आता है गाजियाबाद 135.2 के साथ, फिर है फैसलाबाद पाकिस्तान से 130.4, फिर है फरीदाबाद 129.1 पीएम पॉइंट पीएम 2.5 की क्वालिटी। पाँचवें स्थान पे है भिवाड़ी 125.4 के साथ, फिर आता है नोएडा 123.6, पटना 119.7, चाइना का होतान 116, लखनऊ 115.7, पाकिस्तान का लाहौर 114.9। दिल्ली आता है ग्यारहवें नंबर पे 113.5 के पीएम 2.5 के साथ। फिर आता है जोधपुर 113.4, मुजफ्फरपुर 110.3, वाराणसी 105.3, मुरादाबाद 104.9, आगरा 104.8, बांग्लादेश का ढाका 97.1, गया 96.6, चाइना का काशगर 95.7 और आखिर में 20वें नंबर पे है जिंद 91.6 के स्कोर के साथ। Next is Assam gets smart fence along border. लगभग तीन दशकों बाद जब ये प्रोजेक्ट स्टार्ट किया गया था, एक डिजिटल बैरियर द्वारा भारत और बांग्लादेश के चार हजार छियानवे पॉइंट सात किलोमीटर के बॉर्डर पे इकसठ किलोमीटर के गैप को भरा गया है।
असम राज्य ही बांग्लादेश से लगभग दो किलोमीटर की बॉर्डर शेयर करता है। ज्यादातर बॉर्डर फेंस कर दिया गया था, लेकिन एक इकसठ किलोमीटर का स्ट्रेच जो कि धुबरी डिस्ट्रिक्ट में है वो खुला रह गया था और अब डिजिटल बैरियर द्वारा उस इकसठ किलोमीटर के गैप को भी भर दिया गया है। Next is pension scheme for workers launched. मंगलवार को प्राइम मिनिस्टर नरेंद्र मोदी ने प्रधानमंत्री श्रम योगी मानधन पीएमएसवाईएम योजना लॉन्च की। ये नेशनल पेंशन स्कीम जो कि अनऑर्गेनाइज सेक्टर के वर्कर्स और लेबरर्स के लिए फरवरी में इस साल के इंटरिम बजट में घोषित की गई थी। इसके अंतर्गत अनऑर्गेनाइज सेक्टर के एम्प्लॉयज को 60 साल की आयु के बाद तीन हजार रुपए की मंथली पेंशन प्रदान की जाएगी। नरेंद्र मोदी जी ने यह भी कहा है कि अनऑर्गेनाइज सेक्टर से तकरीबन 42 करोड़ वर्कर्स इस पेंशन स्कीम के लिए एलिजिबल होंगे, जो कि पचपन रुपए से लेके दो सौ रुपए मंथली कंट्रीब्यूट कर सकते हैं। इस स्कीम का नेशनल लॉन्च अहमदाबाद में हुआ था, जहां मोदी जी ने पीएमएसवाईएम पेंशन कार्ड, प्रधानमंत्री श्रम योगी मानधन के पेंशन कार्ड कुछ लाभार्थियों में बांटे और इसके साथ ये भी कहा कि स्वतंत्र भारत में ऐसा पहली बार हो रहा है कि अनऑर्गेनाइज सेक्टर के वर्कर्स भी अब मंथली पेंशन पाएंगे। इसी के साथ हमारा आज का The Hindu की सुर्खियों का विश्लेषण यही समाप्त होता है। अगर आप the Hindu current affairs daily videos Hindi में देखना चाहते हैं तो हमारे YouTube channel A aashahyoungias को सब्सक्राइब करें, बेल का बटन दबाना ना भूलें।